Every life deserves a certain amount of dignity, no matter how poor or damaged the shell that carries it. Dignity is about showing self-respect and having quiet self-esteem. द्रावपदी संपुर्न नारी थी, वह कार्य कुशल थी और लोक व्यवहार के साथ घर ग्रिहस्ती में भी पारंगत थी. अपने कार्य व्यवहार के कारण वह पांचों पांडवों के लिए सम्मानित थी. द्रावपदी खुद एक नाईतिकता का शिकर है क्योंकि महाभारत में द्रावपदी पुर्षवादी व्यवस्ता को चुनावती देती है. जब पांचों पती द्रावपदी को जुवे में हार गए तो द्रावपदी ने बरी सबा में युदिष्टिर से सवाल पुछवाई की युदिष्टिर पहले द्रावपदी को हारे थे या खुद को. अगर वे पहले खुद को दाव पर लगा कर दास बन चुके हैं तो उन्हें द्रावपदी को हारने का हक नहीं क्योंकि दास के पास फिर एसी कोई वस्तुर नहीं रह जाती जिस पर वह अपना स्वामित्व चलाए और वह पांचों पांड़ों के पतनी थी सिर्फ संगत है जब युदिष्टिर जुए में सब कुछ गवाया और द्रावपदी के चीरहरन के बाद किसी संभावित अनर्द को टालने के लिए दृतराष्ट ने द्रावपदी को तीन वर मांगने को कहा तब भी द्रावपदी ने अपना विवेक का इस्तेमाल कर दो वर में अपने पतियों को दुरियोदन के दास होने से मुक्त कराया और उनके अस्तरशस्त्रों को भी और तीसरा वर मांगते वक्त एक क्षेत्रियक अन्या को तीन वर मांगने का हक नहीं है कहते हुए नहीं मांगी जिससे खुद का ही नहीं बलकि पांड़ों को भी अपमान से द्रोपती ने स्वयमवर में केवल अर्जुन को वर चुना था, लेकिन महाबारतकाल में बहुपती विवाह का प्रिचलन नहीं होने के बावजुद भी पांचों पांडवों को द्रोपती ने अपने पती स्विकार करना पड़ा। द्रोपती का आचरन आदर्श और अनुकर ने माना गया, थथा महाबारतकार ने उसके इस पत्नी रूप को देवी की गर्मा दी। में दया रहती है। ये सहीर नहीं है कि द्रोपती के अपमान का बदला लेने के लिए ही महाबारत युद्ध हुआ था। पांडव सिर्फ राज चाहते थे द्रोपती के अपमान का बदला नहीं, ना ही धर्म किस्तापना। द्रोपती कीचक वद के लिए जब युदिष्टिर को प्रेरित की तब युदिष्टिर उसका वक्त नहीं आया कहने से अपमानित महसूस की। भीम को आसानी से बढ़काया जा सकता है जानकर, उन से कीचक का वद करवाई। उससे भी संतुष्ट ना होते हुए द्रोपती वहां के रक्षकों से कहती है कि अंदर जाकर देखो, पराइस्त्री के प्रती बुरी नजर रखने वाले कीचक का मेरे गंदर्व पतियों ने क प्रेद पैदा करने की कोशिश की, लेकिन असाधार नारी द्रोपती के सामने दुर्योधन के कोशिशे ना काम रहे। पांचों भाईयों को भाने वाली द्रोपती खुद इतिहास को दिया हुआ अपना वचन निपाती रही।